आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Name a plant where rhizoids are multicellular, branched and obliquely septate. यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा प्लांट ऐसा है जिनके rhizoids multicellular होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं और, और ऑब्लिक सेप्टा जो है वो पाया जाता है। तो बेसिकली अगर rhizoids का बात करें तो ये होते हैं रूट लाइक स्ट्रक्चर्स, और रूट लाइक स्ट्रक्चर्स जो पाए जाते हैं जिनमें क्या होता है कि इनके अंदर मेन काम जो रहता है वो वाटर ट्रांसफर का रहता है, और साथ में ये लोग क्या करते हैं तो ये लोग एंकरेज का भी काम करते हैं इन द प्लांट्स। तो राइजॉइड जो स्ट्रक्चर होता है उनमें बहुत सारे एडवेंटिशियस रूट जैसे स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं जो कि मोस्टली मॉसेस में दिखाई देते हैं। और मॉसेस के अगर बॉडी में देखें तो ये जो रूट लाइक स्ट्रक्चर rhizoids है उनमें क्या होता है कि मल्टी सेलुलर यानी मेनी सेल्स से ये लोग बने हुए रहते हैं, जैसे कि रूट्स रहते हैं, और साथ में क्या होता है कि ब्रांच स्ट्रक्चर भी पाया जाता है जैसे कि एडवेंटिशियस रूट में दिखाई देता है। और इस, इनके अंदर क्या होता है कि ऑब्लिक सेप्टा जो है वो भी दिखाई देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि इनमें जो न्यूट्रिएंट्स है वो ये लोग सॉइल से लेके प्लांट बॉडी तक ट्रांसफर कर पाते हैं। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये मॉसेस में पाए जाते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल ये जो पूरा स्ट्रक्चर होता है जिनमें गैमेटोफाइट स्टेज में काउंट होता है ये जो हमारा राइजॉइड है, और ये जहाँ पे पाए जाते हैं उनका अगर एग्जाम्पल लिखना है तो वो है फ्यूनरिया वाला प्लांट। तो फ्यूनरिया में ही ऐसे स्ट्रक्चर्स जो है वो दिखाई देते हैं, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा फ्यूनरिया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।